नमस्कार, HindiKahani Podcast में आपका स्वागत है। लीजिए प्रस्तुत है कहानी जहर। यह कहानी HindiKahani Podcast की मूल रचना है। तो चलिए सुनते हैं कहानी जहर। साल उन्नीस सौ पंचानवे, सर्दियों का मौसम, सुबह से रुक रुक कर बारिश हो रही है और ठंड अपने चरम पर है। सुबह के साढ़े ग्यारह बजे हैं। आज भारत फॉरेंसिक लैब में काफ़ी हलचल है। श्रीधर लैब में जलते हुए स्प्रिट लैंप को देखकर अपनी महिला सहकर्मी से कहता है, ठीक इसी तरह मेरा दिल भी जल रहा है मनोरमा, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, बस तुम्हारी हाँ का इंतजार है, फिर देखता हूँ कौन रोकता है मुझे। मनोरमा हंसते हुए कहती है, धीरे बोलो, तुम जब भी मिलते हो यही बात करते हो। अगर मिसेस जोशी ने सुन लिया तुम्हें इस तरह से बात करते हुए तो तुम्हें उठवाकर बाहर फिंकवा देंगी। और याद रखो कि मैं एक शादीशुदा महिला हूँ। श्रीधर अभी कुछ बोलता इतने में लैब का दरवाज़ा खुलता है और इंचार्ज मिसेस जोशी अंदर प्रवेश करती हैं। वे सीधा डॉक्टर प्रधान की तरफ बढ़ती हैं। डॉक्टर प्रधान, पुलिस ने जो सैंपल भेजे थे उसकी रिपोर्ट जनरेट हो गई? यस मैडम, कहते हुए डॉक्टर प्रधान रिपोर्ट की फाइल मिसेस जोशी की तरफ बढ़ा देते हैं। रिपोर्ट ध्यान से देखने के बाद मिसेस जोशी लगभग चीखती हुई सी कहती हैं, ये क्या, सारे के सारे रिजल्ट निगेटिव? ऐसा कैसे हो सकता है? इतना कहकर वो लैब में रखे टेलीफोन की तरफ बढ़ती हैं, एक नंबर डायल करती हैं और कहती हैं, यस सर, डॉक्टर प्रधान की रिपोर्ट में सब नॉर्मल है। यस सर, ब्लड टेस्ट भी नॉर्मल, यहां तक कि यूरिनरी प्रोफाइल कॉर्पो भी। यस सर, मैं दोबारा चेक करवाती हूं, इस बार अपने सामने ही करवाती हूं। नो सर नो, इमीडिएट करवाती हूं। फोन रखकर मिसेस जोशी डॉक्टर प्रधान की तरफ पलटती हैं और कहती हैं, डॉक्टर प्रधान, आप जानते हैं मरने वाला कौन था? मरने वाला शहर का नामी बिजनेसमैन था और लाश को देखकर ही पता चल रहा था कि यह तो पॉइजनिंग का केस है, और आपने मुझे यह बकवास पकड़ा दिया। कहीं आपने जानबूझकर तो ऐसा नहीं किया है? इसके बाद मिसेस जोशी मनोरमा की तरफ मुड़ती हैं और सैंपल टेस्ट दोबारा अपने सामने करने को कहती हैं। टेस्टिंग के दौरान ही साफ-साफ पता चलता है कि टेस्ट पॉजिटिव हैं। तब मिसेस जोशी कहती हैं, ये एक आर्सेनिक पॉइजनिंग का ही केस है। आपको पता है आर्सेनिक जैसा खतरनाक जहर कितनी आसानी से मिलता है? कॉकरोच मारने का जहर हो या कोई और कीटनाशक हो, इसे बड़ी आसानी से खरीदा जा सकता है। क्या फ़ायदा इस लैब का जहां इतने हाई प्रोफाइल इक्विपमेंट हैं, पर उसे ऑपरेट करने वाला ही बेवकूफ़ हो। पुलिस इस तरह के केस में हमारे ऊपर निर्भर करती है। अगर हम ही इस तरह की लापरवाही करते रहें तो कातिलों का बच निकलना आसान हो जाएगा। शाम के चार बज चुके थे। मनोरमा ने अपना काम खत्म करके घर के लिए अपनी कार से निकल पड़ी। मनोरमा को गार्डनिंग का शौक था। आज कार उसने रास्ते में पड़ने वाले नर्सरी पर रोका। कुछ नए पौधे तथा एक कीटनाशक लेना था उसे। उसके गार्डन के कुछ पौधों में कीड़े लगे दिखे थे। नर्सरी वाले ने मनोरमा को कीटनाशक का पैकेट देते हुए कहा, लीजिए मैडम कीटनाशक, चम्मच में थोड़ा सा पाउडर लेना और जहां कीड़े हों वहां छिड़क देना, जड़ों के पास मिट्टी में मिला देना, लेकिन बहुत कम, नहीं तो कीड़े तो कीड़े, पौधे भी मर जाएंगे। बहुत खतरनाक है ये। मनोरमा ने कहा, लेकिन मैं इतने बड़े पैकेट का क्या करूंगी, मुझे तो थोड़े से की जरूरत है। नर्सरी वाले ने कहा, यहाँ इसे खुला बेचना मना है, लेना हो तो पूरा पैकेट ही लेना पड़ेगा। बच्चे हैं आपके घर में? मनोरमा ने कहा, नहीं, पर क्यों? नर्सरी वाले ने कहा, कुत्ता, बिल्ली या कोई और पालतू जानवर? मनोरमा ने कहा, नहीं, पर आप ये सब क्यों पूछ रहे हो? नर्सरी वाले ने कहा, अगर हो तो आपको बहुत सावधान रहना पड़ेगा, इसे उनकी पहुंच से बहुत दूर रखना। हाँ, कीड़ों को मारने के लिए बहुत कम लगता है, लेकिन जरा सा भी ज़्यादा हो जाए तो इंसान भी मर सकता है। इस पैकेट में आधे शहर को मारने भर का जहर भरा हुआ है, जिंदगी भर टिकेगा, संभाल कर रखिएगा, मौत है इसमें, मौत। घर पहुंचकर मनोरमा अपने गार्डनिंग के काम में जुट जाती है और उस पैकेट का इस्तेमाल कीड़े लगे पौधों पर करती है। अपने गार्डन में काम करते हुए मनोरमा की नज़र सामने गेट पे पड़ती है तो उसे सुरेश आता दिखता है। मनोरमा और सुरेश की शादी को पाँच साल हो गए हैं। सुरेश एक बड़ी कंपनी में जनरल मैनेजर सेल्स है। सुरेश को देखते ही मनोरमा गार्डनिंग का काम छोड़ कीटनाशक के पैकेट को बंद कर भागते हुए घर के अंदर आ जाती है। वह उस कीटनाशक के डब्बे को सेफ जगह छुपाना चाहती है जहां सुरेश की नज़र न पड़े। वो जल्दीबाजी में बाथरूम में इसे ऊपर के छज्जे पर रख देती है। इतने में सुरेश बेल बजाता है। वो दरवाज़ा खोलने भागती है।
मनोरमा के दरवाज़ा खोलने पर सुरेश कहता है, क्या कर रही थी तुम? दरवाज़ा खोलने में बड़ी देर कर दी। मैं मैं अंदर कुछ काम कर रही थी, बेल की आवाज़ नहीं सुनाई पड़ी और मुझे क्या पता था कि तुम आज घर जल्दी आ जाओगे। वैसे भी मैं लैब से लौटकर रोज़ अकेली ही होती हूँ, इस कारण फूल पौधों में अपना मन लगाती हूँ। ये घर भी तो शहर और आबादी से कितनी दूर है। तुम तुम तो रोज़ आठ बजे तक ही घर आते हो, मनोरमा बोली। I am sorry, मैं रोज़ जल्द आने का कहकर लेट हो जाता हूँ। क्या करूँ, सेल्स का काम ही ऐसा है, सुरेश बोला। रोज़ तुम्हें अकेले रहना पड़े तो पता चले, यहाँ आसपास कोई बात करने वाला भी नहीं है। मनोरमा बोली, तुम अपने लैब के दोस्तों को कभी क्यों नहीं बुला लेती हो? दोस्त तो है ना तुम्हारे? सुरेश बोला। हाँ है, बुलाऊंगी जल्दी ही, मनोरमा बोली। अच्छा तो मैं बाथ लेकर आता हूँ, तब तक तुम डिनर तैयार करो। यह बोलकर सुरेश बाथरूम की तरफ बढ़ जाता है। बाथरूम में नहाते हुए अचानक सुरेश की नज़र छज्जे पर जाती है और उसे वही कीटनाशक का डब्बा दिखता है। कुछ देर तक उसे देखने के बाद सुरेश नहाने लगता है। घड़ी में रात के आठ बज के बीस मिनट हो रहे हैं। मनोरमा और सुरेश ड्राइंग रूम में बैठे हैं। तभी सुरेश मनोरमा से कहता है, एक बात पूछूं मनोरमा, तुम अब भी मुझसे प्यार करती हो? पाँच साल हो गए हमारी शादी को, तुम कितना बदल गई हो, ज़्यादा बात भी नहीं करती हो, क्या हो गया है तुम्हें? मनोरमा बोली, क्या तुम नहीं बदले हो? कभी रहते हो घर में? फुर्सत है तुम्हें अपने बिजनेस और बिजनेस कोलिग से? क्या करूं मनोरमा, मेरा प्रोफेशन ही ऐसा है, मेरा ज़्यादा काम ऑफिस के बाहर ही होता है, सुरेश बोला। कभी तुम खाली हुए भी तो डिनर के बाद रोज उस डॉक्टर विकास से मिलने चले जाते हो, ये जानते हुए भी कि मुझे कितनी नफरत है इस बात से। क्या करते हो तुम वहाँ? कोई बीमारी है तुम्हें क्या? मनोरमा बोली। बीमारी? बिल्कुल नहीं भाई, हम आपस में बात करते हैं, कार्ड्स खेलते हैं, वो मेरे बचपन का एक अच्छा दोस्त है बस, सुरेश बोला। दोस्त है बस, अरे दोस्त नहीं, औरतों का दुश्मन है। वो खुद तो शादी करता नहीं और दूसरों की शादी बर्बाद करने पर तुला है, मनोरमा बोली। वो कैसे हमारी शादी बर्बाद कर रहा? देखो मनोरमा, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, I promise मैं अपने आप को बदल डालूंगा, नौकरी भी छोड़ दूंगा अगर तुम चाहो तो, सुरेश बोला। उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं बस इतना चाहती हूँ कि तुम थोड़ा सा वक्त मुझे भी दो, मनोरमा बोली।
देखा कितने दिनों से हम दोनों ने साथ में डिनर भी नहीं किया है। चलो आज हम साथ में डिनर करते हैं, मैंने तुम्हारे पसंद की चीज़ें बनाई हैं, मनोरमा बोली। साढ़े आठ बज चुके हैं। सुरेश और मनोरमा एक साथ डिनर कर रहे हैं। तभी सुरेश कहता है, मनोरमा हम रोज इसी वक्त डिनर करेंगे और साथ में करेंगे। आहा, आज तो खाने में कुछ अजीब बात है, कमाल कर दिया तुमने मनोरमा, क्या बात है, तुम सिर्फ मुझे ही खिलाए जा रही हो, खुद नहीं खा रही हो, बस चम्मच इधर उधर कर रही हो। मनोरमा, तुम्हें याद है जब हमारी नई नई शादी हुई थी और हम रेस्टोरेंट में जाते थे तो मैं तुम्हें अपनी प्लेट से अपने हाथों से खाना खिलाता था, किसी की परवाह हमें नहीं थी। लो आज हम फिर उसी तरह से खाना खाते हैं। सुरेश कोशिश करता है पर मनोरमा प्यार से टाल देती है और डिनर में कुछ ज़्यादा नहीं खाती, वह बस सैलेड ही खाकर रह जाती है। मनोरमा कहती है, तुम खा लो ना सुरेश, मुझे तुम्हें खाते देखकर अच्छा लगता है। सुरेश खाना खत्म करता है। डिनर के बाद मनोरमा बर्तन साफ करने में लग जाती है। तभी टेलीफोन की घंटी बजती है। फोन सुरेश पिक करता है। हेलो, कौन? विकास? नहीं यार, मैं आज नहीं आ पाऊंगा। अच्छा अच्छा अच्छा, तो मैं आता हूँ। नहीं नहीं, मैं पहुँच रहा हूँ, दस पंद्रह मिनट में पहुँच रहा हूँ। यह कहकर सुरेश फोन रख देता है। मनोरमा सुरेश को जूता पहनते देखकर बस पूछ ही पाती है, कहाँ जा रहे हो तुम? और सुरेश बाहर निकल जाता है। डॉक्टर विकास का घर सुरेश के घर से पैदल पंद्रह मिनट की दूरी पर था। सर्दियों की रात थी, इलाके की आबादी वैसे ही कम थी। सुरेश इस सर्द रात में सुनसान सड़क पर सीटी बजाता हुआ विकास के घर की तरफ बढ़ रहा होता है। अभी वह आधे रास्ते भी नहीं पहुंचा था कि अचानक सुरेश के पेट में तीखा दर्द उठता है और साथ ही वोमिट की आवाज़ शांत वातावरण में गूंज उठती है। सुरेश की हालत खराब होने लगती है। अब उससे दो कदम भी नहीं चला जा रहा है। वो वहीं पर तड़प कर गिर जाता है और बेहोश हो जाता है। इधर मनोरमा सोने की तैयारी कर रही होती है कि तभी घर के लैंडलाइन फोन की घंटी बजने लगती है। यस, मिसेज महाजन बोल रही हूँ। कौन? टेलीफोन पर दूसरी तरफ से आवाज़ आती है, मिसेज महाजन, मैं डॉक्टर विकास बोल रहा हूँ। सुरेश निकला नहीं अभी वहाँ से?
वो तो तभी निकल गए थे जब आपने फ़ोन किया था, मनोरमा बोली। दस मिनट का तो रास्ता है वहाँ से, कुछ गड़बड़ ना हो गई हो, मैं देखता हूँ, आप भी निकलिए वहाँ से, आइए इधर की तरफ, डॉक्टर विकास ने बोला। माय गॉड, ये कहकर मनोरमा ने जल्दी से फ़ोन रख दिया और डॉक्टर विकास के घर की तरफ निकल पड़ी। डॉक्टर विकास अपनी गाड़ी से सुरेश के घर की तरफ निकलते हैं। थोड़ी दूर जाने पर रास्ते में सुरेश बेहोश सड़क पर गिरा हुआ मिलता है। तभी वहां मनोरमा भी पहुंच जाती है। डॉक्टर विकास सुरेश को उठाते हैं, होश में लाने की कोशिश करते हैं। सुरेश, सुरेश, क्या हुआ तुम्हें? गिर कैसे गए? क्या किसी गाड़ी ने मार दिया? सुरेश बड़ी मुश्किल से बताता है, नहीं यार, पता नहीं पेट में दर्द हो रहा है और वोमिट भी हो रहा है, बाद में चक्कर आ गया और मैं गिर पड़ा। डॉक्टर विकास लगभग चीखते हुए कहते हैं, तुम्हारे तो तुम्हारे तो ओंठ नीले पड़ रहे हैं और तुम्हारे मुंह से खून भी निकल रहा है। मनोरमा सुरेश की ये हालत देखकर चीखने लगती है, सुरेश क्या हुआ तुम्हें? सुरेश तुम ठीक तो हो ना? डॉक्टर विकास चीखते हैं, जल्दी करो, इसे मेरे घर ले चलने में मेरी मदद करो। डॉक्टर विकास मनोरमा की मदद से सुरेश को उस बुरे हालात में अपने घर पर लाते हैं और फटाफट उसके इलाज में जुट जाते हैं। मनोरमा सुरेश की हालत देखकर बेचैन हो जाती है। मनोरमा चीखती है, डॉक्टर प्लीज सुरेश को बचा लीजिए, क्या हुआ है इन्हें? Please doctor please. Doctor Vikas अपने बैग से एक इंजेक्शन निकालते हैं और कहते हैं, ये दवा सुरेश की जान बचा सकती है। मनोरमा तुम सुरेश को देखो, मैं अभी इंजेक्शन तैयार करता हूँ। ये कहकर डॉक्टर विकास इंजेक्शन की बोतल मेज पर रख सिरिंज निकालने लगते हैं। तभी मनोरमा का हाथ मेज पर लगता है और बोतल जमीन पर गिरकर टूट जाती है। ये देख डॉक्टर विकास चीखते हैं, ये क्या किया तुमने? मेरे पास ये आखिरी बोतल थी, अब सुरेश को मैं कैसे बचाऊंगा? मनोरमा रोती हुई चीखती है, डॉक्टर मुझसे गलती हो गई, पर आप सुरेश को बचा लीजिए, प्लीज डॉक्टर कुछ कीजिए, मैं घबरा गई थी। डॉक्टर विकास हड़बड़ी में डॉक्टर नायर को फोन करते हैं। डॉक्टर नायर, आपके पास लीवर कैपरल इंजेक्शन है? मेरा दोस्त बहुत सीरियस है, शायद पॉइजनिंग का केस है, आप निकाल कर रखिए, मैं अभी पहुंचता हूं। यह कहकर डॉक्टर विकास मनोरमा की तरफ मुड़े और कहा, तुम सुरेश का ध्यान रखना, मैं अभी 20 मिनट में इंजेक्शन लेकर आता हूं। डॉक्टर नायर का घर यहां से 5 किलोमीटर दूर है। मनोरमा बदहवास हालत में कहती है, नहीं डॉक्टर आप रुको, मैं इंजेक्शन लेकर आती हूँ, आपके पीछे मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगी, प्लीज आप रुको।
मैं आती हूँ इंजेक्शन लेकर। डॉक्टर विकास को बात ठीक लगती है और मनोरमा डॉक्टर विकास की गाड़ी लेकर वहां से चली जाती है। मनोरमा इंजेक्शन लेकर लौटती है और डॉक्टर विकास के घर के सामने वाले लैंप पोस्ट पर गाड़ी से टक्कर मार देती है। इस घटना के अगले दिन सुरेश बिल्कुल ठीक था। शाम को वह जब डॉक्टर विकास के घर उनसे मिलने पहुंचा तो डॉक्टर विकास ने बताया कि तुम्हें फूड पॉइजनिंग हुआ था, क्या खाया था तुमने? कल क्या खाया था? कल तो घर पे बना खाना ही खाया था। उससे पहले मैं एक क्लाइंट के साथ चाइनीज रेस्टोरेंट में कुछ उल्टा सीधा खा लिया था, सुरेश बोला। डॉक्टर विकास ने पूछा, अच्छी तरह से याद है ना तुम्हें? हाँ, सुरेश बोला, जरूर वो साला रेस्टोरेंट का खाना ही खराब होगा। खाने के बाद से ही मेरी तबीयत खराब लग रही थी। मेरे साथ एक बार ये गोवा में भी हुआ था। सुरेश, सुरेश देखो, हम बचपन के दोस्त हैं, तुम मेरी बात का बुरा मत मानना। मुझे पता है पिछले कुछ दिनों से तुम्हारे और मनोरमा के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा। I mean to say, are you sure तुम्हारी तबीयत उस रेस्टोरेंट के खाने की वजह से खराब हुई? डॉक्टर विकास बोले। तुम कहना क्या चाहते हो? मनोरमा मेरे खाने में कुछ गड़बड़ी कर रही है? डॉक्टर विकास बात को संभालते हुए कहते हैं, नहीं, मेरे कहने का यह मतलब नहीं था। तुम बच गए, यू आर लकी, वरना तो कल मनोरमा ने एंटीडोट की बोतल गिरा दी, बाद में उसकी कार का एक्सीडेंट भी हो गया और उसे सर पर मामूली सी खरोच आई। पता नहीं एक्सीडेंट कर दिया था या हो गया, I really don't know. जो जी में आए बोल देते हो यार, तुम बैचलर लोग हम शादीशुदा लोगों से हमेशा जेलस करते हो। अब खबरदार जो मुझसे इस तरह की फालतू बातें करी, सुरेश बोला। रिलैक्स रिलैक्स, छोड़ो इन बातों को। अच्छा, मैंने तुम्हारे कुछ वोमिट सैंपल ले लिए थे, उन्हें जांच के लिए भेजा है। अब तुम बिल्कुल ठीक हो, बस अपने खाने पे नजर रखना। दो दिन के बाद आज सुरेश का बर्थडे है और मनोरमा ने सुरेश के लिए अपने हाथों से केक बनाया है। सुरेश के ऑफिस से लौटते ही मनोरमा और सुरेश मिलकर बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं। सुरेश केक खाने के बाद डिनर करने से मना कर देता है। वह मनोरमा से कहता है, तुम जाकर सो जाओ, मुझे ऑफिस का थोड़ा काम खत्म करना है, मैं सोने के लिए बाद में आता हूँ। यह कहकर वो स्टडी में चला जाता है। मनोरमा भी सोने चली जाती है। इधर स्टडी में ठीक आधे घंटे बाद सुरेश की हालत खराब होने लगती है। उसके पेट में वही दर्द फिर से उठता है, पर इस बार पहले से भी तेज और देखते ही देखते खून की उल्टियों की बौछार शुरू हो जाती है। सुरेश वहीं फर्श पर गिर जाता है। वह दरवाजे तक पहुंचने की कोशिश करता है पर पहुंच नहीं पाता।
कमरे में रखे टेलीफोन तक वह बड़ी मुश्किल से रेंगते हुए पहुंचता है और बेहोश होने से पहले डॉक्टर विकास को फ़ोन लगाकर बस यही कह पाता है, doctor save me, please save me, और बेहोश हो जाता है। ठीक 15 से 20 मिनट बाद मनोरमा को दरवाज़ा पीटने की आवाज़ सुनाई पड़ती है। वह नींद से अपने आप को जगाते हुए दरवाज़ा खोलती है तो दरवाजे पर डॉक्टर विकास को पाती है। कहाँ है वो? किधर है वो? बेवकूफ़ औरत, सुरेश मर रहा है और तुम सो रही हो? डॉक्टर विकास चिल्लाते हुए कहते हैं। सुरेश मर रहा है? क्या बोल रहे हो? वो तो स्टडी में है, मनोरमा कहती है। दोनों स्टडी की तरफ भागते हैं। स्टडी का दरवाज़ा अंदर से बंद होता है। फिर डॉक्टर विकास धक्के मारकर दरवाज़ा तोड़ देता है। अंदर स्टडी का नज़ारा भयंकर होता है। चारों तरफ खून की उल्टियां और एक तरफ सुरेश बेहोश पड़ा मिलता है। स्टडी का नज़ारा देख मनोरमा चीखने लगती है। डॉक्टर विकास लगभग चीखते हुए मनोरमा को खामोश रहने के लिए कहते हैं और सुरेश को देखने में जुट जाते हैं। काफ़ी कोशिशों के बाद डॉक्टर विकास सुरेश को थोड़ा बहुत होश में ला पाते हैं। इधर मनोरमा कुछ करने की बजाय जोर जोर से चीख रही होती है, सुरेश, ओ my God Suresh, क्या हो गया तुम्हें? उठो ना सुरेश, उठो ना। यह देख डॉक्टर विकास मनोरमा पर चिल्लाते हैं, खामोश रहो और बाहर जाओ। काफ़ी मशक्कत के बाद डॉक्टर विकास सुरेश को बचा लेते हैं। अब सुरेश काफ़ी बेहतर हालत में है, पर वह कमज़ोर है और अपने बेडरूम में लेटा है। डॉक्टर विकास उसे कोई इंजेक्शन लगा रहे होते हैं। इतने में मनोरमा सूप का बाउल लेकर कमरे में प्रवेश करती है। मनोरमा कहती है, मैं सुरेश के लिए गर्मा गर्म सूप लाई हूँ, देखो कितने कमज़ोर हो गए हैं, इतने घंटों से इनके पेट में कुछ नहीं गया है, क्या हालत हो गई है इनकी। तुम इसे कुछ नहीं दोगी, पानी की एक बूंद तक नहीं, और ना ही तुम इस कमरे में कदम रखोगी। सुना तुमने? निकलो यहां से। डॉक्टर विकास लगभग चीखते हुए मनोरमा से कहते हैं, मैं इनकी बीवी हूं, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे इस तरह से बात करने की? और तुम होते कौन हो हम दोनों के बीच में इस तरह आने वाले? क्या बुराई है इन्हें सूप देने में? मनोरमा लगभग रोती हुई बोली। इस सूप में कुछ भी हो सकता है, डॉक्टर विकास बोलते हैं। ये सारी बातें शायद बीमार सुरेश भी सुनता है और लड़खड़ाकर उठने की कोशिश में बेड से नीचे गिर पड़ता है। वह बेहद कमज़ोर आवाज़ में डॉक्टर विकास से लड़ता है कि तुम मेरी बीवी से कैसे बात कर रहे हो। डॉक्टर विकास सुरेश को लेटे रहने को कहते हैं, पर सुरेश लगातार बड़बड़ाता है, तुम दोस्त हो मेरे, इसका मतलब यह कतई नहीं कि तुम मेरी बीवी का अपमान करो। फिर वो मनोरमा को कहता है, जरा तुम बाहर जाओ, मैं इस बदतमीज डॉक्टर का मिजाज दुरुस्त करता हूँ।
तुम अपने आप को मेरा दोस्त कहते हो और मेरी बीबी से इस तरह से बदतमीजी कर रहे हो। सुरेश बोलते बोलते हांफने लगा, उसकी सांस उखड़ रही थी। डॉक्टर विकास किसी तरह संभालते हुए सुरेश को बिस्तर पर लिटा देते हैं। फिर ऊंची आवाज में कहते हैं, सुरेश सुरेश, तुम मेरी बात ध्यान से सुनो। किसी भी आदमी को बार बार लगातार क्या फूड पॉइजनिंग हो सकती है? यह फूड पॉइजनिंग नहीं है मेरे दोस्त, बल्कि पॉइजनिंग है। फिर आवाज़ धीमी कर दरवाजे की तरफ देखते हुए कहते हैं, मनोरमा तुम्हें जहर दे रही है। सुरेश कहता है, डॉक्टर तुम अब हद से बाहर जा रहे हो, I will kill you. Doctor Vikas कहते हैं, सुरेश तुम बेवकूफ़ों जैसी बात मत करो। पिछली बार तुम्हें जब फूड पॉइजनिंग हुई थी तब मैंने तुम्हारे कुछ वोमिट सैंपल लिए थे, याद है ना? जानते हो उसमें क्या निकला है? आर्सेनिक। सुरेश चौंकते हुए बोलता है, आर्सेनिक? डॉक्टर विकास बोलते हैं, हाँ हाँ आर्सेनिक। तुम्हारी बीबी एक पैथोलॉजिस्ट है, वो poison के बारे में सब कुछ जानती है। फिर आर्सेनिक तो कहीं भी मिल सकता है, किसी भी कीटनाशक में आर्सेनिक होता है। सुरेश बहुत भारी आवाज में दोहराता है, कीटनाशक? और तभी सुरेश को बाथरूम के छज्जे पर रखी कीटनाशक के पैकेट का ध्यान आता है, पर वह डॉक्टर विकास को इस बारे में कुछ नहीं बताता। डॉक्टर विकास बोलते हैं, क्या बात है, जैसे ही मैंने कीटनाशक कहा तुम कुछ सोचने लगे, क्या हुआ? क्या मनोरमा घर में कीटनाशक रखती है? सुरेश बोला, देखो विकास, मैं जानता हूं कि तुम मनोरमा को पसंद नहीं करते हो, इसका मतलब यह नहीं कि तुम हमारे बीच में दरार पैदा करो। डॉक्टर विकास बोलते हैं, सुरेश मुझ पर यकीन करो, मैं अपनी इज्जत और कैरियर दोनों दांव पर लगाता हूं, तुम्हें जहर दिया जा रहा है। सुरेश कुछ कहना चाहता है पर डॉक्टर विकास उसे चुप करा देते हैं। वे कहते हैं, सुरेश तुम संभालो अपने आप को। अच्छा मेरा एक काम करो, तुम्हारे घर में वीडियो कैमरा तो है ना? सुरेश कहता है, हाँ है, क्यों? डॉक्टर विकास बोलते हैं, अच्छा तुम उसे किचन में फिट कर दो, अगर मनोरमा खाने में कुछ मिलाती है तो हमें पता चल जाएगा। तुमने हमारा किचन तो देखा है ना, वहां कैमरा छुपाने की जगह कहाँ है? सुरेश बोलता है, ठीक है तो डाइनिंग टेबल के आसपास कहीं छुपा दो और डिनर से पहले उसे ऑन कर देना। बाय the way, तुम लोग डिनर कितने बजे करते हो? सुरेश बोलता है, यही कोई साढ़े आठ पौने नौ के बीच।
डॉक्टर विकास बोलते हैं, ठीक है, मैं आठ पैंतीस में तुम्हें फ़ोन करूंगा, पर फ़ोन तुम मनोरमा को अटेंड करने देना और जैसे ही वो फ़ोन अटेंड करने जाती है तुम उसकी प्लेट से अपनी प्लेट बदल देना। सुरेश कहता है, आखिर तुम ये सबसे दिखाना क्या चाहते हो? डॉक्टर विकास कहते हैं, अगर वो तुम्हें जहर नहीं दे रही है तो ठीक है, लेकिन अगर वो तुम्हें जहर दे रही है और मेरा शक सही है तो देखते हैं इस बार फूड पॉइजनिंग किसे होती है। डॉक्टर विकास के कहे अनुसार Suresh video camera dining table के पास ही रखे मेज जिस पर किताबों की मीनार सी बनी थी, वहीं किताबों के पीछे छुपा देता है। रात के साढ़े आठ बजे हैं। मनोरमा और सुरेश डाइनिंग टेबल पर हैं। मनोरमा सुरेश से कहती है, शुरू करो ना, खाना ठंडा पड़ रहा है, सूप बहुत ही टेस्टी है। सुरेश हंसते हुए कहता है, हाँ हाँ क्यों नहीं। तभी टेलीफोन की घंटी बजती है। मनोरमा कहती है, ओफ हो, फिर वही ब्लैंक कॉल होगा। पिछले पाँच छः दिनों से ठीक इसी वक्त ये ब्लैंक कॉल आता है। सोचती हूँ कल टेलीफोन एक्सचेंज में कंप्लेंट कर ही दूँ। मनोरमा उठती है और फ़ोन अटेंड करने चली जाती है। मनोरमा की धीमी आवाज़ सुनाई पड़ती है, हेलो हेलो, कौन है, कुछ बोलते क्यों नहीं? इधर सुरेश हर बार की तरह कैमरे की तरफ देखकर हाथ हिलाता है और अपने प्लेट को मनोरमा की प्लेट से बदल देता है। यही काम तो पिछले पाँच छः दिनों से वो लगातार कर रहा है। मनोरमा लौटती है और कहती है, वही ब्लैंक कॉल। सुरेश कहता है, छोड़ो उसे, चलो खाना खाओ। आज सातवां दिन है। सुरेश वीडियो कैमरा के कैसेट को लेकर डॉक्टर विकास के घर पहुंचता है और उसे डॉक्टर विकास की तरफ फेंकते हुए कहता है, ले रख ले कैसेट और आराम से हम मियाँ बीबी को खाना खाते देख। साले तू भी अजीब आदमी है, कभी भी बकवास करता है। कह रहा था कि मनोरमा मुझे जहर दे रही है, क्यों? अब अपनी आंख से देख हम मियाँ बीबी कैसे खाना खाते हैं। डॉक्टर विकास कहते हैं, सुरेश ठंडे दिमाग से मेरी बात सुनो, मुझे कुछ नहीं सुनना। तेरी दोस्ती की वजह से मैंने तेरी हर बात मानी और एक बेवकूफ़ की तरह पिछले छः दिनों से प्लेटें बदल रहा हूँ। अब बच्चों तुम अपना ख्याल करो, कहीं ऐसा न हो कि ब्लैंक कॉल करने के जुर्म में पुलिस तुम्हें गिरफ्तार कर ले। सुरेश बोला।
डॉक्टर विकास कहते हैं, ये मजाक की बात नहीं है। मैं पूरे यकीन के साथ कह सकता हूं कि मनोरमा तुम्हें जहर दे रही है। अगर ये गलत साबित हुआ तो मेरे मुंह पर थूक देना। चाहोगे तो पूरी जिंदगी मैं तुम्हें अपना चेहरा नहीं दिखाऊंगा। जाओ, एक कोशिश और करो, एक बार और देखो। आज सातवां दिन है, रात के साढ़े आठ बज रहे हैं। मनोरमा किचन में प्लेट लगा रही है और सुरेश डाइनिंग टेबल पर खाने का इंतजार कर रहा है। इंतजार करते करते सुरेश बोलता है, डार्लिंग, मैं आज तुम्हारी मदद करता हूँ, तुम यहाँ आकर बैठो, किचन से प्लेट मैं लाता हूँ। मनोरमा कहती है, तुम आराम से खाना खाओ, मैं कर लूँगी। पर सुरेश कहता है, आराम तो मैं रोज करता हूँ, आज थोड़ा काम भी कर लूँ। उसकी जिद के आगे मनोरमा हार जाती है। वो आकर डाइनिंग टेबल पर बैठ जाती है और सुरेश किचन से प्लेट लाने में लग जाता है। जैसे ही वो अपनी और मनोरमा की प्लेट लाता है और मनोरमा के आगे उसकी प्लेट रखता है, मनोरमा कहती है, सुरेश, ये मेरी प्लेट नहीं है, तुमने अपने वाली प्लेट मेरे आगे रख दी है और मेरी वाली प्लेट अपने आगे। सुरेश कहता है, डार्लिंग, क्या हो गया, खाना तो एक ही है ना, फिर ये तेरा मेरा क्यों? मनोरमा कहती है, सुरेश, मेरी दाल में नमक कम है। अभी वो बात ही कर रहे होते हैं कि टेलीफोन की घंटी बजती है और मनोरमा फ़ोन अटेंड करने चली जाती है। फ़ोन पर वो हेलो हेलो कहती है, फिर धीरे से बोलती है, श्रीधर तुम हो क्या? कोई जवाब नहीं पाकर वह फ़ोन रख देती है। इस बीच सुरेश मौका पाकर रोज की तरह कैमरे में देखते हुए हाथ हिलाता है और मनोरमा की प्लेट को अपनी प्लेट से बदल देता है। मनोरमा बुदबुदाती हुई आती है और कहती है, ओफ, इस ब्लैंक कॉल ने परेशान कर रखा है। कल लैब जाते समय टेलीफोन एक्सचेंज में कंप्लेंट जरूर करूंगी, चैन से खाने भी नहीं देते। इतना कहकर वो खाना खाने लगती है और कहती है, अरे आज मेरी दाल में भी नमक कुछ ज़्यादा ही है। रात के साढ़े ग्यारह बज चुके हैं। सुरेश रह रहकर रो रहा है, ये क्या हो गया मनोरमा, तुम क्यों चली गई? फर्श पर मनोरमा की लाश पड़ी है। डॉक्टर विकास पुलिस इंस्पेक्टर को टेप दिखाते हुए कहते हैं, इंस्पेक्टर साहब, मैंने इसे कितनी बार कहा कि तुम्हारी बीबी तुम्हें जहर दे रही है, पर इसने मेरी बात मानने से इनकार कर दिया। मैंने कहा ठीक है, अगर मेरी बात तुम नहीं मानते तो तुम खुद कैमरा लगाकर देख लो। और जैसे ही इसने कैमरा लगाकर देखा, मेरा शक सही साबित हुआ। पुलिस इंस्पेक्टर बोला, हम्म, अच्छा, आपने बताया था कि मिसेज मनोरमा किसी लैब में पैथोलॉजिस्ट थी? डॉक्टर विकास बोले, जी हाँ। पुलिस इंस्पेक्टर बोला, मतलब ये जहर के बारे में बहुत अच्छे से जानती थी और खतरे से वाकिफ भी थी। यही तो मुझे मिस्टर सुरेश से कुछ बात करनी है। तभी सुरेश पागलों की तरह रोते हुए डॉक्टर विकास से कहता है, विकास, मैंने तुम्हारी बात क्यों मानी? लगता है इनकी दिमागी हालत ठीक नहीं है, काफ़ी शौक लगा है। इंस्पेक्टर कहता है, अभी फॉरेंसिक वाले भी आ जाएंगे, वे बाकी के सैंपल भी कलेक्ट कर लेंगे। मतलब जहर के? डॉक्टर विकास बोलते हैं, हाँ जहर के ही। बहुत लकी रहा आपका दोस्त, बचा लिया आपने इनको, वरना यहाँ पर इनकी लाश पड़ी होती। सब नसीब की बात है इंस्पेक्टर साहब। एक बात और है, जब मैं मिसेज महाजन को डिनर के वक्त ब्लैंक कॉल किया करता था, तब एक बार इन्होंने एक नाम लिया था, श्रीधर। वो इनके लैब में ही काम करता है। मुझे लगता है इनका आपस में कोई चक्कर था, हो सकता है वो भी इस प्लान में शामिल हो। इस घटना को घटे आज पूरे एक महीने हो गए। सुरेश अपनी गाड़ी से दूसरे शहर जा रहा है। वो काफ़ी खुश है। तीन घंटे की उबाऊ ड्राइव के बाद उसकी गाड़ी एक बंगले के सामने रुकती है। बंगले का दरवाज़ा एक महिला खोलती है और सुरेश को देखकर खुश हो जाती है। सुरेश कहता है, बहुत थक गया हूँ, काफ़ी लंबा सफ़र तय करके आया हूँ। मनोरमा की मौत के बाद तो मेरा दुनिया पर से मन ही उठ गया था, मगर अब तुम ही मेरी दुनिया हो। मैं तो तुम्हारी पुरानी दुनिया हूँ। अच्छा ये बताओ, किसी को शक तो नहीं हुआ तुम पर? वो महिला बोली। अरे सब ठीक ठाक है। उस साले डॉक्टर को भी क्या बेवकूफ़ बनाया है तो मेरा दोस्त, पर क्या करूं, everything is fair in love and war. और डॉक्टर को बिल्कुल भी शक नहीं हुआ? महिला बोली। शक? अरे तुमने दुनिया में कोई ऐसा आदमी देखा है जो खुद जहर खाए? नहीं, जहर मैंने खुद खाए और शक बीबी पर गया। अरे दूसरी बार तो मर ही गया था, जहर मैंने कुछ ज़्यादा ही खा लिया था। अगर डॉक्टर सही वक्त पर नहीं आता तो मैं तुम्हें ऊपर मिलता, सुरेश बोला। और पुलिस वगैरह? महिला बोली। हा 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 हा, हंसते हुए सुरेश बोला, अरे उस डॉक्टर ने पुलिस वालों के सामने चिल्ला चिल्ला कर ऐसी गवाही दी कि बस पूछो मत, सब साफ हो गया। अब बचे सिर्फ मैं और तुम। अभी आप सुन रहे थे HindiKahani podcast की मूल रचना जहर। अगर आपको यह प्रस्तुति पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।